सैंतीस प्रतिशत घोषणा कर दिया गया है भागीदारी। अब
चल रहा है, क्या लग रहा है आखिर वहाँ पर क्या है?
देखिए, ऐसा है कि शुरू से हमारे जो आंदोलन शुरू विश्व हिंदू परिषद ने प्रारंभ किया था, वो तीन मंदिरों की मांग किया था कि हमारे इष्ट देव के भगवान शिव, भगवान राम और भगवान कृष्ण, ये तीनों की जो जन्मभूमि है, जो स्थल है, उसको हमको समझौता से वापस कर दें तो निश्चित है कि हम लोगों का जो भाईचारे की बात है वो चलता रहेगा, सद्भावना चलती रहेगी। ऐसा सोच करके ये मांग किया गया था, लेकिन उन लोगों ने नहीं माना और कोर्ट में गया। कोर्ट के माध्यम से जो निर्णय पहले राम जन्मभूमि का हो चुका है और रा, राम जन्मभूमि ये प्रमाण मिला जब कोर्ट को कि नहीं ये मंदिर तोड़ के ही मस्जिद बनी है, तो उन्होंने मंदिर पक्ष में आदेश पारित किया। उसी प्रकार से ज्ञानवापी में जितने भी सबूत मिले हैं, सबूत के आधार पर ही निर्णय होता है, तो सबूत सब मिल चुके हैं कि नहीं ये मंदिर है, ये मस्जिद नहीं है। क्योंकि मस्जिद का जो जैसे ज्ञानवापी मंदिर था, अब उसी को ज्ञानवापी ज्ञानवापी ही रह गया और उसको ज्ञानवापी मस्जिद कहने लगे, जो बिल्कुल गलत है। वस्तुतः वह मंदिर था, मंदिर के नाम से पहले भी था, आज भी है। इसने उसका जो सर्वे हुआ है उसका उन लोगों ने विरोध किया है, लेकिन सर्वे में जो सबूत मिला है वो निश्चित है मंदिर का पक्ष में है, मंदिर के ही सबूत मिले, चाहे वो शिवलिंग मिला हो, चाहे स्वास्तिक हो, चाहे ओम हो, तमाम ऐसी वस्तुएं मिली हैं, जिसके कारण से अब उसी सबूत के आधार पर निश्चित है, चाहे सुप्रीम कोर्ट जाएं, चाहे जहाँ जाएं, हर कोर्ट में यही निर्णय होगा कि वो मंदिर है और मंदिर के पक्ष में ही कोर्ट निर्णय करेगा।
ठीक। कुछ ऐसे राजनीतिक दल के लोग हैं वो लगातार सनातनी को लेकर सनातन पर टिप्पणियां करते हैं, सनातन को नहीं मानते हैं।
देखिए, सनातन छोड़ के कोई हो ही नहीं सकता, कोई भी। जैसे अपने माता पिता का सेवा करना ये सनातन धर्म है, बड़ों का सम्मान करना ये सनातन धर्म है। जो लोग वो हैं जो इन विचारों से रहित हैं तो वो है माँ नहीं मात पिता नहीं देवा, साधुन से करवा में सेवा। ऐसे लोग राक्षसी प्रवृत्ति के हैं और जो राक्षस समाप्त हो गए थे और उनके बचे हुए अवशेष हैं जो उनकी विचारधारा के हैं, वो आज इस प्रकार से सनातन धर्म का विरोध करते हैं। और सनातन धर्म वही है, सब सब मानते, कोई जो आज विरोध कर रहे हैं वो अपने माता पिता की सेवा करते हैं, उनका सम्मान करते हैं। हाँ, यदि वो सनातन धर्म को नहीं मानते तो सवेरे उठ करके अपने माता पिता को दो दो चार चार जूता मारे, तब तो मैं समझूंगा कि सनातन के विरोधी हैं। और जो सनातन मानता है वो सभी लोग माता पिता भाई और अपने श्रेष्ठ गुरु गोविंद भगवान सभी का सम्मान करता है, वो सनातन धर्मी है। और जो उसका विरोध करता है वो धर्मी है।
महाराज जी, जिस तरह से देखा गया एक स्वामी प्रसाद मौर्य हैं, उन्होंने पहले रामचरितमानस को बैन करने की मांग की, फिर उन्होंने कहा कि बौद्ध मठों को तोड़कर हिंदू के मंदिर बनवाए गए हैं। किस तरह से इन बयान देखते हैं स्वामी प्रसाद मौर्य के?
अब इतनी संख्या हमारे देश की है, उसमें यदि एक बूंद, एक व्यक्ति किसी प्रकार का विरोध करता है तो विरोध नहीं माना जाएगा, विरोध नहीं बोलता भले है, वो उनको बोलने दीजिए। हम लोगों ने, सभी लोगों ने उसका विरोध किया है कि यह यह जो सनातन धर्म है और जो हमारा रामायण है, सबसे पूजनीय रामायण के अर्थ हुआ राम का आयन माने घर, वो भगवान राम का घर है। और राम क्या है? रमन्ते जोगिनो जस्मिन नित्यानंदे चिदात्मनि इति राम पदेना सुपर ब्रह्मा विधीयते। पर ब्रह्म परमात्मा स्वयं राम अवतार लिए हैं और गोद धन देव हितकारी कृपा सिंधु मानुष तनधारी इस मनुष्य रूप में इसीलिए आए हैं कि हम धर्म की स्थापना करें, अधर्म का नाश करें। और वो किए कि उन्होंने धर्मियों का नाश किया और धर्म की स्थापना की। जो लोग अधर्मी हैं, जो उस खानदान के हैं, रावण कुल के हैं, वो रामायण का विरोध करते हैं, राम का विरोध करते हैं, क्योंकि राम ने उन आतताइयों को मारा है, इसीलिए वो संस्कार उनमें इस प्रकार से आए हैं जो वस्तुतः दूषित हैं। और यही समझना चाहिए कि वो राक्षस प्रवृत्ति के हैं, राक्षस कुल के हैं, इसीलिए सनातन धर्म का, भगवान राम का, रामायण का विरोध करते हैं।
तो इनका भी अंत होना चाहिए।
सबका अंत होगा और निश्चित है, यह निश्चित है। जैसे रावण का अंत हुआ है, जैसे उसके कुल का नाश हुआ है, अधर्म का नाश हुआ है, उसी प्रकार उसके धर्म का प्रकाश होगा और धर्म का नाश होगा।
निर्माण हो गया है, उद्घाटन भी होगा, प्राण प्रतिष्ठा भी होगी, किस तरह से रहेगा कार्यक्रम?
देखिए, वह कार्यक्रम बहुत विशाल है। यहाँ तक कि जितने भी वहाँ होटल हैं और जितने भी रेस्टोरेंट हैं, जितने भी क्या बोलता है अतिथि गृह हैं, सब बुक हो गए हैं। और साथ ही साथ वहाँ पर जितनी जगह खाली है उसमें उसमें बना बनाया जा रहा नए ढंग से मकान मकान मतलब उसको क्या कहते हैं, तंबू वम्बू तान करके बनाया जा रहा है। तो उसलिए उसलिए वहाँ पर जो भी आएंगे सभी के लिए अलग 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 प्रकार के, जैसे प्रांतों के भोजन अलग अलग हैं, खान पान अलग अलग हैं, उस प्रकार से उनको भोजन दिया जाएगा। रहन सहन के लिए रहने की व्यवस्था होगी। कोई भी चाहे करोड़ों लोग आएंगे, सबकी व्यवस्था पूरी अयोध्या में, अयोध्या के हर व्यक्ति ये चाहता है कि हम आवें और हम उनकी सेवा करने का हमको अवसर मिले, क्योंकि जो आते हैं अयोध्या वो भगवान की प्रेरणा से आते हैं। यही सरयावत बिन कठिनाई राम कृपा बिन आई न जाई। अयोध्या में वही लोग जाते हैं जिन पर राम की कृपा हो जाती है। तो जो लोग आएंगे वह भगवान राम के भक्त मान करके उनकी पूर्णतया सेवा करें किया जाएगा। और विशेषकर हमारे यहाँ जो ट्रस्ट बना है भगवान ram mandir के निर्माण का, वो पूर्णतया यह इसमें दक्ष है और सारी व्यवस्था उसके माध्यम से हो रही है और शासन प्रशासन पूर्णतया चुस्त दुरुस्त है कि किसी प्रकार की कोई घटना दुर्घटना न हो पावे।
जिस तरह से प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है जनवरी में, कुछ राजनीतिक दल उसको बता रहे हैं कि नया ड्रामा होने जा रहा है, इस तरह का बयानबाजी कर रहे हैं।
जी हाँ। देखिए, शास्त्रों में है वादी भद्रम न पश्यत, जो विरोधी हैं वो कभी भी कल्याण नहीं चाहते उनका। जैसे आप ये पार्टी को देख लीजिए, चाहे जो भी प्रधानमंत्री करें उसमें बुराई खोज लेते हैं कि ना ये गलत हुआ। अब एक बात उन्होंने सारे, जैसे हम स्वतंत्र हो गए और स्वतंत्र होने के बाद में जो पार्लियामेंट बना हुआ था अंग्रेज़ों के समय में, उसने सोचा कि अंग्रेज़ों जब चले गए तो उनके बनाए हुए जो यह लोकसभा है और लोकसभा के लोग बैठते हैं, उसको हम अपने भारत के के बनाए हुआ में प्रवेश करें, तो उन्होंने भारत में बनाया और भारत के माध्यम से बन कर के जो पार्लियामेंट तैयार हुआ उसका भी विरोध करते हैं। तो इसलिए ऐसे लोगों को क्या करें, जिसकी दुर्बुद्धि है वो इसी प्रकार से बोलेगा, जिसको सद्बुद्धि है, देश के प्रति प्रेम है, वह देश के प्रति बोलेगा, नहीं तो देश को विरोध समझते, देश का विरोध बोलते हैं, विदेशों में जाकर के देश का विरोध करते हैं, जबकि हमारा देश स्वतंत्र है और हम जिस रूप से रहते हैं, बारंबार सभी लोग जानते हैं कि जो यहाँ की हर धर्मों के लोग भारत में हैं और हर धर्मों के अपने अपने ढंग से सो सो धर्मे अविरत संसिद्धि लभते नर, अपने अपने धर्म का सभी लोग पालन कर रहे हैं। इसमें किसी प्रकार का लोग नहीं, ऐसा नहीं है। जो मुसलमान हैं वो अपना नमाज पढ़ें, जो ईसाई हैं अपने ढंग से करें, जो बौद्ध धर्म के हैं वो अपने करें, जो जैन हैं वो करें, जितने भी धर्म के लोग मंदिर हैं और सभी लोग अपने अपने ढंग से और उसको कार्य करते हैं। इसलिए हमारा देश जो है वो भारत देश एक भारत महान है और महान देश के प्रति जो लोग घृणा करते हैं, जो लोग उसका विरोध करते हैं, वो वस्तुतः उनकी मानसिकता संतुलित नहीं है, इसीलिए इस प्रकार का विरोध करते हैं जो निंदनीय है।